और सीधर मिनाक्षी के पास चलेंगे एक ब्राउन जीरो से हमारे सा जोड़ी हुई ही लखीमपूर खीरी से मिनाक्षी देखें ये जो तस्वीरे सामने आ रही है वो दिल को देहलाने वाली है किस तरीके से बेडिये लगातार बच्चों को अपना निशान अमरा रहे हैं लेकिन वन विभाग की टीम ने कुछ कामियाबी हासिल की है लेकिन अभी भी सबी बेडियों को पकड़ने से कोसो दूर नसर आ रहे हैं क्या तैयारिया है वापर देखे बिको पहराइच में हलाकि लगातार कोशिश की जा रही है वहाँ पर जो डियेफो हैं वो लगातार ये कोशिश कर रही है रेनू सिंग की किसी भी तरीके से जो दो भेडिये बचे हुए हलाकि उनकी संक्या बार बार बदल दी जा रही है निवाला बनाया था लेकिन उसके बाद लगाता है जो चार पिंज्रे लगाये गए है 24 कैमरे लगाये गए है और जो उन कैमरों का इस्तमाल किया जा रहा है उसके बाद भी कोई सफलता हाथ नहीं लग रही है आलम ये है कि D.F.O. शाय जहापुर को भी इस्पेशलिस प्रोजेक्ट के लिए बुलवाया गया है और यहां के जो D.F.O. है वो भी लगाता है इस पर काम कर रहे है कल हमने उनसे बातचीत भी की थे उनका कहना था कि देखिए मूवमेंट हो रहा है बार बार जो कैप्चुरिंग है वो भी हो रही है कैमरों में लेकिन अभी तक यह हमें सवलता हाथ नहीं रगी हलाकि उनका यह कहना था कि लगबग 2-4 दिन में हम किसी भी तरीज से बाग को कैद कर लेंगे देखिए जो तैयारिया है वन विभा की तरफ से वो रकीमपूर कीरी में हो या फिर बहराइच में हो वो धरादल पर दिखाई देते लेकिन अगर हम बात करें सीतापूर की तो सीतापूर में थोड़ी सिती गड़बर नजर आती है जाए डियेफो चुटी पर चले गए है रेंजर कभी कबार आते हैं कई ऐसे गाव है जहाँ पर अभी पिंजरे नहीं लगाया गया है और वहां तो डवल अटेक्स शिखा द तो देखें किस तरीक से अमावस की रात और भेडियों के खौफ के बीच क्या कनेक्शन है ये भी आपको बता दे क्योंकि कल अमावस की रात थी ये बीती रात बहराईश में दिखा कि क्या कनेक्शन है जहां महज 15 से 20 दिन के अंतराल में आदमखोर भेडियों ने फिर से दो बच्चों पर हमला किया जिसके बाद अब इलाके में देश्यत और बढ़ गई है। कैसे अमावस की रात पूरी रात आदम खोर भेडिये शिकार की तलाश में रात भर लोगों के लोगों में खौफ बरते रहे। रिपोर्ट आपको दिखाते हैं। अमावस की स्याह रात प्रार्थनाओं का दौर आदम खोर की नजरों से अपने बच्चों को छिपाती बहराईज की ये माएं और गाउं की पकडंडियों पर रात भर पहरा देने को मजबूर गाउं वाले। बहराईज के तकरिबन 40 से भी ज्यादा गाउं में आदम खोर भेडियों की दहशत में माओं ने अमावस की पूरी रात जाक कर ही काट दी। और रात भर अपने कलेजे के टुकडे को अपने सीने से लगाई रखा। कहते हैं कि मा का आचल किसी भी बच्चे के लिए सबसे महफूस जगे होती है। मा के आचल में बच्चों को नजर तक नहीं लगती। बहराईच के इन सभी गाओं की माओं ने अपने बच्चों को दुलराते और सहलाते हुए अमावस की पूरी स्याहरात को पिता दिया। अंदर डर और दहशत भी लेकिन उसे अपने चेहरे पर आने भी नहीं दिया और अपने मासूम के सामने वो भावशून नि रही ताकि वो और न डर जाए। बच्चा सो रहा है लेकिन आप जग रही हैं क्या आप राद भर है इसी जग राद भर जाके गोद में बच्चे को लेकर बैटते हैं डर लग रहा है भेडिया से कहीं से आ जाए तो हमारे बच्चे को कुछ ना कर दे तो डर लग रहा है। सिर्हाने हसिया रख कर राद काटने को मجबूर ये माए जानती है कि अगर इनके सामने आदम खोर भेडिया आया तो ये उसे मारने में थोड़ा हिच्चचा सकती हैं। लेकिन जब बात उलाद की जान पर बनाए तो भला ये कहां चूपने वाली और कुछ यसी ही तस्वीरें और तहशत में ही लोगों ने अमावस की सिहरात को काट दिया अपने बच्चों को बचाने के लिए अपने शिकार के लिए एक बार फिर निकल पड़ा उसके कदमों की आहट काओं में फैले सननाटे को चीरती हुई आगे बढ़ रही थी उसके सुर्क भूरी निगाहें अपने नाई शिकार को तलाश रही थी इंसानी मांस खाने के लिए उसके दाद किटकिटा रहे थे और तहशत का दूसरा नाम बच्चुका भेडिया अपने नाई शिकार को खोश रहा था चहल कद्बी करता हुआ भेडिया मासिक शेत्र के पंडूया गाउं में पहुचा और उसने अमावस के काली रात में अपना नाई शिकार धूड लिया भेडिये ने अपने दादी के साथ सो रही एक पांच साल की मासूम पर हमला कर दिया लेकिन जब शोर हुआ तो वहाँ से भाग खड़ा हुआ और गाउं में ही अपना नया शिकार खोजने लगा शातिर भेडिये ने महस 15 मिनट के अंदर दूसरे बच्चे पर भी हमला कर दिया जिसमें गनीमत ये रही कि बच्चा बच गया लेकिन उसके गले पर भेडिया जो दात के निशान छोड़ गया वो इस बच्चे को जंदगी भर भेडिये के इस तहशत को याद दिलाते रहेंगे आदमखोर भेडिया अमावस के स्याहरात को खाली नहीं जाने देना चाहता था और यही वज़े रही कि वो रात भर अपना शिकार ढूरता रहा आदमखोर के बड़ते आतंक के बीच गाउवालों ने इस रात को तो काट दिया लेकिन यहां के रहने वाले सभी 40 गाउवों के लोगों के लिए हर एक रात नया डर लेकर आती है हर रात वो इस चुनौती से जूशते रहते हैं कि अपनी जंदगी और अपने बच्चों की इस जंदगी को आखिर कैसे महफूज रखा जाए प्यूरो रिपोर्ट रिपब्लिक भारत तो एक तरफ बाग और भेडियों की देशत से लोग परिशान है सरकार है संभव कोशिश कर रही है तो वहीं इस पर अब राजनीती होती हुई नजर आ रही है सपा प्रमुक अखलेश यादव्द का कहना है कि भेडिये की देशत से लोग परिशान है आखर सरकार कर क्या रही है सुनियो उन्होंने क्या कुछ का नेटफ्लिक्स सीरीज दकंधार हाईजिक पर प्रतिमन दगाय जानी की मांग तो वहीं दिल्ली हाई कोट में जनहित याच का दायर मनिपूर के राज़ानी इंवाल में उगरवादियों ने क्या ड्रोन अटाक हमले में एक महिला घायल हुई है दो दिनों में ये दूसरा ड्रोन अटाक है हर्याना के जीन्द में दर्दनाक हादसा दुगटना में साथ लोगों की मौत हुई है आठ के घायल हुने की खाबर हिसार शंडीकर नैशनल हाईवे पर ट्रक ने पीछे से पिक अप कुमारी टकर गोगा मेडी धाम जा रहे थे शधालू ट्रक ड्राइवर के खलाफ के इस तरच की जाच पुलिस ने नौ आरूप्यों गिरफतार कर घेजा जिए यूपी के बनायों में अवैद निर्मार पर चला पुल्टोजर तालाप की जमीन पर बने अवैद कबजे को हटाया पुत्तर प्रदेश के वलन शेयर में चल रहे अवैद नर्सिंग होम पर छापी मारी की कारवाई जांच के दोरान कई नर्सिंग होम सील किये गए पियम मोदी ने भी ट्वीट कर सुमित अंतल को दी बधाई लिखा सुमित का शांदा प्रदर्शन रहा है साथी भवशे के लिए दिर्शुप का आपना है पैरिस पैरलंपिक में शीतल देवी और राकेश कुमार ने जीता ब्रॉंज पियम मोदी ने ट्वीट कर दी बधाई रूस के क्रीमिया में भारी बारिश और बार्ड से तबाही सर को पर भरापानी जल जमाव से लोग परेशान है साओधी अरब के मक्का में मुस्ताधार बारिश भारी बारिश के बाद सर को पर भरापानी साओधी अरब के जेद्दा में भारी बारिश से आई बार सर को पर दिखा तबाही का मंज़र अमेरिका के टेकसस में बारिश के कारण बाढ़ पाँच इन से ज़्यादा बारिश के बाढ़ी बाढ़ की चेताब नी जारी इंडोनेशा के माउंट रुआंग में ज्वाला मुखी में हुआ विसफोट ज्वाला मुखी का लावा और राख दूर तक फेला अमेरिका के शिकागो में एक सब्वे ट्रेड में चार लोगों की गोली मारकर हत्या पुलिस ने एक संदेग दुको हिरासित में लिया एक वकट डूर के जंगलों में लगी भीशन आग हेलिकॉप्टर की मदद से आग पर काबू पाने की कोशिच जाई फ्रांस के सेंट ओमर में इम्बैकुलेट कॉंसेप्शन चर्च में आग लग गई फार ब्रेगेड ने आग पर काबू पाया दूकरेन के पावर सेशन पर रूस का हमला बंबारी के बाद लगी आग तो आस्मान में उठा काला धुआ इसराइली सेना ने दक्षणी इलाखे में लेबनान पर लगातार हमले किये वहीं मर्कवा इलाखे में हिस्बॉल्ला के सेंदे ठिकानों को तोस्त किया गया अधर बॉलिविया में इस एकड़ों लोग का विरोध प्रदिशन लगातार जारी देश में बढ़ते आर्थिक संकट को लेकर मार्श निकाला गया